प्रदीप नरवाल का सुपर टेन इस मैच में लोडेड है, ये आप मान के चलो इस मैच में प्रदीप नरवाल अलग लेवल से खेलने वाली है। लास्ट मैच में यूपी योद्धा की टीम सामने वाली दबंग दिल्ली केसी को फैंटी लगा दी थी। एकमात्र एक्सपर्ट मैं था जो आपको बोला था यूपी की टीम उस मैच को जीतेंगी, जब बाकी सारी दुनिया बोल रही थी दबंग दिल्ली केसी इस मैच को विन करने वाली है। सबसे बड़ी बात मैं आपको ये बता दूं कि ये जो मुकाबला खेला जाएगा UP Yoddha versus Bengaluru bulls, इस मैच को bengaluru bulls विन करने जा रही है। और मुझे पता है कि इस मैच को लेकर भी पूरा दुनिया बोलेंगी कि इस मैच को यूपी योद्धा की टीम विन करेंगी, लेकिन आप ये गांठ मान लो कि bengaluru bulls की खाता यहां पे खुलने वाली है। नमस्कार, मैं राजा कुमार स्वागत करता हूं आपके अपने भाई के यूट्यूब चैनल prediction raja में। दोस्तों यहां पे हम बात करने वाले हैं bengaluru bulls versus U P Yoddha के बीच जो खेला जाएगा पीकेएल सीजन ग्यारह का मैच नंबर दस, उसको लेके हम डिटेल्स में देखेंगे, परखेंगे, फिर हम बात करेंगे अपनी फैंटेसी टीम को लेके। फाइनली पीआर फैमिली की जो ड्रीम थी कि मेगा जीएल उनचास वाली में एक रैंक देनी है, वो हम लोगों ने कल दे दिया था। और आज कोशिश होगी ये मैच में मैं पर्सनली इन्वेस्टमेंट करूंगा स्मॉल लीग में अधिक से अधिक, ठीक है। अगर हम बात कर लेंगे कि स्टार्टिंग सेवन आने के बाद हमारी टीम में अगर कुछ फेरबदल होती है उसका अपडेट आपको कहां पे मिलेगा, तो उसका अपडेट आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम चैनल पे देखने को मिल जाएगा। टेलीग्राम चैनल से जुड़ने के लिए आपको एक छोटा सा काम करना है, चले जाना है इसी वीडियो के कमेंट सेक्शन में। वहां पे जाने के बाद सबसे टॉप कमेंट में आपको देखने को मिलेगा हमारा टेलीग्राम चैनल का लिंक, उसके ऊपर क्लिक कीजिए और फटाफट टेलीग्राम चैनल से ज्वाइन करके रख लीजिए। और हाँ, अगर आप लोगों में से अभी भी कोई भाई ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो किस बात की देरी है, अभी के अभी टाइम निकालिए और सबसे पहले यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके रख लीजिए और वीडियो के स्टार्ट एक लाइक से कीजिए। पीकेएल सीजन ग्यारह की आगाज ही जबरदस्त हुआ था और पहले ही दिन पीआर फैमिली ने जीएल में रैंक वन ला ली थी। और उसके बाद अगर हम बात कर लेंगे तो जीएल लगातार आ रही है, बस स्मॉल लीग में हम लोग को और भी बेहतर करने हैं, क्योंकि जीएल में जो मैं बातें बताता हूं सेम टू सेम वही होता है। कल मैंने कहा था साहुल कुमार आग लगा देंगी, लेकिन रिस्क की कॉल की वजह से मैंने नहीं ली। वही हुआ, साहुल कुमार ने तबाही मचा दिए, एक सौ तेईस पॉइंट के आसपास दिए थे और ड्रीम टीम के कैप्टन बन गए थे। इस मैच में मैं अभी कहता हूं प्रदीप नरवाल आग लगाने वाली है, दुनिया कैप्टन भी सिंह को नहीं करेंगे, मुझे पता है, लेकिन प्रदीप नरवाल को आप यहां पे जरूर कंसीडर कीजिएगा एज ए कैप्टन। यहां भी देखिएगा कि इसमें भी हम लोग का जीएल में सारे कंटेस्ट में जो है नौ सौ निन्यानवे में एक, एक सौ उनचास में एक, सात सौ उनचास में एक, एक सौ उनचास में एक, सारे कंटेस्ट में हम लोगों ने रैंक वन दिया था। और यहाँ पे बिल्कुल फ्री कमेंट गिव अवे है पाँच सौ रुपीज़ की। आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक कर देनी है, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके रख लेनी है, उसके बाद जानी है कमेंट सेक्शन में और एक प्यारा सा जो भी आपको लगे वो कमेंट कर दीजिएगा। मैं रेंडमली कमेंट रीड करता हूं, जिसका कमेंट मुझे यूनिक और बेस्ट लगा वो हमारे गिव अवे के विनर बनेंगे। वो स्क्रीनशॉट मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, फिर आप मुझे अपना फ़ोन पे नंबर सेंड कर देना और मैं उस पर पाँच सौ रुपीज़ क्रेडिट कर दूंगा। ठीक है, तो ज़रूर पार्टिसिपेट कीजिए, लेकिन सबसे ज़रूरी है वीडियो लाइक और यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब होनी चाहिए। अब अगर मैच को लेकर बात कर लेंगे ना, तो दोनों टीम आमने सामने पंद्रह दफ़ा आई है, जहां पे bengaluru bulls जीती है नौ दफ़ा और यूपी योद्धा जीती है छह दफ़ा। अगर हम बात करेंगे last head to head U P चौंतीस बनाई थी point, Bengaluru Bulls thirty three. Best pick best on head to head Sumit, Bharat Hooda, Pradeep Narwal और जय भगवान। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात क्या है ना कि इनके पास जो बेस्ट रेडर हैं, चाहे वो भरत हो, चाहे वो सुरेंद्र गिल हो या फिर भवानी राजपूत हो, तीनों के तीनों आउट ऑफ फॉर्म है। लास्ट मैच में भवानी राजपूत ठीक ठाक खेल गए थे। जब तीन किसी के पास मेन रेडर होता है ना, तो वहां पे भाई साहब उनके बेस्ट रेडर के फ्लॉप करने के चांसेस बढ़ जाते हैं। यही रीजन है, मुझे लगता है उसका फायदा जो है इस मैच में उठाएंगी bengaluru bulls. अब अगर हम बात कर लेंगे लास्ट टाइम जब दोनों टीम आमने सामने आई थी ना, तो ड्रीम टीम क्या बना था उस टाइम, ध्यान रखिएगा bengaluru bulls के जो अभी कप्तान है प्रदीप नरवाल, वो यूपी योद्धा में खेल रहे थे। उस मैच में सुमित दो सौ बाईस पॉइंट लाए थे, एज एन कैप्टन थे ड्रीम टीम का। नांदल साहब उनासी, नितेश कुमार इकसठ लाए थे जो कि बंगाल वारियर्स से खेल रहे हैं, गुरदीप जो कि पटना पायरेट्स से खेल रहे हैं तिरासी पॉइंट लाए थे, प्रदीप नरवाल एक सौ इकतालीस, यहाँ पे सुरेंद्र गिल तिरसठ और सुशील ओम लेके आए थे संतावन पॉइंट। और उस मैच में प्रदीप नरवाल ड्रीम टीम के वी सी थे। यूपी योद्धा की अगर हम बात करेंगे लास्ट मैच को लेके ना, तो पटकनी दी सबसे मजबूत में से एक टीम दबंग दिल्ली केसी को। इस मैच में यूपी अट्ठाईस पॉइंट अर्जित किए, दबंग दिल्ली तेईस। यूपी योद्धा का रेड पॉइंट बारह थे, super raid zero, tackle point तेरह, ऑल आउट पॉइंट दो और एक्स्ट्रा पॉइंट एक। अगर हम बात करें प्लेयर का प्रदर्शन, भवानी राजपूत छह रेड टच एक बोनस, साहुल कुमार पांच टैकल पॉइंट, सुरेंद्र गिल दो रेड टच दो बोनस। आप मेरे लाइव वाले वीडियो को जाकर देख लेना, मैंने कहा था कि साहुल के राइट रेडर के सामने स्टेट्स जबरदस्त है। अब क्या होगा ना, इस मैच में साहुल फ्लॉप चले जाएंगे, जबकि उनके पास अपॉर्चुनिटी सबसे ज्यादा बनेगा, बट लेफ्ट रेडर के सामने जो उनके सामने से आएंगे वहां पे उनकी स्टेट्स अच्छा नहीं है। मैच पे मैं आपको सब कुछ बताऊंगा। उसके बाद यहाँ पे मोहम्मद रिजा एजन ये आए थे सब्स्टिट्यूट में, दो टैकल एक सुपर टैकल, आशु सिंह दो टैकल, सुमित सांगवान दो टैकल, इनका तो तीन टैकल हो गया था, बट गलती से इनका एक टैकल में पाँव जो था वो उनका बाहर चला गया था। फिर यहाँ पे केशव कुमार एक एक रेड टच, हितेश एजन आए थे सब्स्टिट्यूट एक टैकल। उसके अलावा भरत हो, महेंद्र सिंह हो, सचिन हो, गगन गौड़ा हो, इन सबको भरत को तो मौका मिला था, कुछ किए नहीं। अब यहाँ पे एक बात ध्यान रखिएगा, विवेक और महेंद्र सिंह। विवेक कुमार खेलेंगे हम ड्रॉप कर देंगे, लेकिन अगर महेंद्र सिंह खेल जाते हैं ना, सीधा हमारा समीकरण बदल जाएगा, ध्यान रखिएगा। उस कंडीशन में जैसे मैं अभी यूपी को फेवरेट बोल रहा हूं इस मैच में कि यूपी फेवरेट नहीं होंगे, मतलब मैं उनके अगेंस्ट बोल रहा हूं, यहाँ पे bengaluru bulls फेवरेट होंगे, लेकिन अगर महेंद्र सिंह खेल जाते हैं ना, मेरा समीकरण सीधा बदल जाएगा, जो कि आपको टेलीग्राम पे मालूम चल जाएगा। अगर महेंद्र नहीं खेलते हैं मतलब यहाँ पे मेरा फेवरेट टीम रहेगा bengaluru bulls. महेंद्र खेल जाते हैं, मैच कांटी की होंगी, यूपी योद्धा के पास इज हो जाएगा। इसके ऊपर आपको ध्यान देने की जरूरत है। अगर हम बात कर लेंगे यहाँ पे जो स्टार्टिंग सेवन रहने वाले हैं किसका, यहाँ पे आपको दिख जाएंगे यूपी योद्धा का, तो उनका मैंने आज पूरे दिन इसी पे डिस्कस किया है, तो बहुत कुछ आपको याद ही होगा। यहाँ पे आपको दिख जाएंगे Sumit Kumar left corner, Surendra Gill left in plus right raider हैं, उसके अलावा विवेक कुमार लेफ्ट कवर पे, और लेफ्ट इन पे मैं देख रहा था बार बार भरत हुड्डा भी आ जा रहे थे। फिर यहाँ पे सेंटर खेलेंगे भवानी राजपूत, आशु सिंह राइट कवर। कल मैं क्या बोल रहा था, आशु सिंह धूम मचाएंगे, दो टैकल किए भी, लेकिन आज के मैच में उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे, मैं आपको कुछ देर बाद सब मालूम चल जाएगा। भरत हुड्डा लेफ्ट राइट दोनों रेडर हैं, प्लस राइट इन पे दिखेंगे, शाहुल कुमार राइट कॉर्नर पे दिखेंगे। अब यहाँ पे अगर मान लो कभी सुमित आउट होते हैं तो मोहम्मद रिजा आएंगे, उसके अलावा केशव और हितेश भी आ सकते हैं। हितेश तभी आएंगे जब साहुल कुमार का आउट डे होगा। अब यहाँ पे अगर हम बात करेंगे सामने वाले टीम को लेकर, तो सामने वाले के पास दो मेन रेडर होंगे, कौन कौन, एक तो प्रदीप नरवाल, दूसरा अजिंक्य पवार। दोनों के दोनों लेफ्ट रेडर हैं जो सीधे जाएंगे साहुल के पास। और अगर साहुल के सपोर्ट में विवेक कुमार लेफ्ट कवर पे हुआ तो जम के पॉइंट लेके आएंगे प्रदीप नरवाल, ये आप गांठ अभी बांध लो। लेकिन वहीं अगर यहां पे महेंद्र आ जाता है ना, महेंद्र सिंह, तो फिर प्रदीप के लिए पॉइंट लाना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि महेंद्र जबरदस्त डिफेंडर में से एक है। ठीक है, अब अगर हम बात करेंगे इसके बाद, तो यहाँ पे अगर मान लो ये दोनों प्रदीप और यहाँ पे अजिंक्य पवार डीप जाएंगे बोनस के लिए, तो भरत हुड्डा के पास अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा। उसके बाद यहाँ पे अगर ज़्यादा डीप जाएंगे तो लेफ्ट कॉर्नर से सुमित कुमार भी आके टैकल कर सकते हैं। तो जो सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी क्रिएट करेंगे उनमें साहुल कुमार एक नाम होगा, दूसरा नाम होगा यहाँ पे अगर विवेक की जगह महेंद्र खेलें तो वो, और तीसरा सुमित कुमार। अब राजा भाई अभी आप बोल रहे हो कि राइट कॉर्नर साहुल कुमार के पास सबसे ज़्यादा अपॉर्चुनिटी होगा, कुछ टाइम आप पहले बोले थे कि इसको ड्रॉप कर देना। अब दिक्कतें क्या आती है ना, साहुल कुमार का स्टैट्स राइट रेडर के सामने ज़बरदस्त है, लेकिन इनका स्टैट्स एंकल जब ये पकड़ने जाते हैं वहां पे बुरा हो जाता है। लेफ्ट रेडर के सामने ये बहुत ज़्यादा मिस टैकल करेंगे और इसका फायदा उठा सकती है प्रदीप नरवाल की टीम।
उनके पास एक राइट रेडर भी है, नाम है जय भगवान, जो कि राइट के साइड से स्टार्ट लेंगे, कभी कभी लेफ्ट के साइड भी जाते हैं। उनका सामना होगा सुमित से, उनका सामना होगा राइट कवर आशु सिंह के, और उनका सामना होगा साहुल कुमार से। जबकि इसकी इस टीम की जो है ना, जो यहाँ पे यूपी योद्धा है, उनकी राइट की डिफेंस ज़बरदस्त है। तो मुझे लगता है कि सामने वाले टीम जो है, जब मुझे इतना पता है तो वैसे bengaluru bulls के कोच इतने ज़बरदस्त कोच हैं, उनको ऐसा थोड़ा है कि मालूम नहीं होगा। तो इस मैच में वो जय भगवान का कम यूज करेंगे, अजिंक्य पवार और प्रदीप नरवाल का जम के यूज करेंगे। इस वजह से मैंने कहा कि आशु सिंह आपके लिए उतने अच्छे पिक होने वाले नहीं हैं। अब यहाँ पे बात आती है कि इनके रेडर जो हैं, चाहे वो सुरेंद्र गिल हो, चाहे भरत हुड्डा हो, चाहे भवानी राजपूत हो। अब इस लास्ट मैच में जो इनका मुकाबला दिल्ली के था, वहां पे मेन रेडर बन चुके थे भवानी राजपूत। लेकिन जो बड़ी बात थी वो भरत हुड्डा और सुरेंद्र गिल मैच पे बने रहते थे, मतलब आउट होते थे, इनको सब्स्टिट्यूट नहीं किया गया था। तो कोच साहब विश्वास दिखाए थे, बस ये विश्वास पे कितना खरा उतरते हैं वो देखने वाली बात होंगी। अगर हम प्लेयर स्टैट्स को लेके बात कर लेंगे, यहाँ पे किसका, यूपी योद्धा का। भवानी राजपूत लास्ट मैच में सात पॉइंट निकाले थे, पीकेएल सीजन टेन में बीस मैच खेले थे, सिर्फ पैंसठ पॉइंट, सुपर एट एक दफा, सुपर टैकल एक दफा। ओवरऑल कबड्डी में भी इनका स्टेट्स अच्छा नहीं है, उनसठ मुकाबला खेले हैं, टोटल एक सौ चौवन पॉइंट निकाले हैं, एवरेज पॉइंट पर मैच में टू पॉइंट सेवन है रेडिंग का। अगर हम बात करेंगे इनके बाद विवेक कुमार लास्ट मैच में देखिएगा दो टैकल पॉइंट निकाले थे, पीकेएल सीजन टेन में खेले ही नहीं थे और ओवरऑल इनका प्रदर्शन कुछ भी नहीं था। ये विवेक कुमार पिछले मैच में दो टैकल पॉइंट निकाला था क्या, एक मिनट में आपको बता ही देता हूँ। विवेक कुमार विवेक कुमार कहाँ चले गए भाई? विवेक विवेक कुछ भी नहीं किया था। मैं भी सोचूं कि विवेक कुमार का तो मैंने देखा था कुछ भी नहीं किया था, तो विवेक कुमार यहाँ पे जीरो किया हुआ है, ठीक है। फिर आपको दिख जाएंगे आशु सिंह, जबरदस्त राइट कवर, लेकिन ज्यादा यूज नहीं है इस मैच में, मिनी जीएल जीएल में भी ट्राई नहीं कीजिएगा। पीकेएल सीजन टेन में अठारह मैच खेले थे, बाईस पॉइंट निकाले थे, सुपर टैकल एक दफा, ओवरऑल सतासी मैच खेले हैं कबड्डी का, एक सौ छियासठ पॉइंट निकाले हैं, एवरेज टैकल पॉइंट प्रत्येक मैच में वन पॉइंट नाइन। सुरेंद्र गिल जो कि आपको दिखेंगे राइट रेडर, इनका लास्ट मैच में चार पॉइंट था, लेकिन ये मतलब समझो कि आउट ऑफ फॉर्म बिल्कुल नजर आ रहे थे। एक दफा जब इन्होंने योगेश को घसीटते हुए मतलब मिड लाइन के बाहर ले गए थे ना, वहां लगा था कि सुरेंद्र गिल अपनी सुरेंद्र गिल वाली फॉर्म में है। पीकेएल सीजन टेन में दस मैच खेले थे, उसके बाद इंजरी कंसर्न हो गया था जिसमें सतासी पॉइंट लाए थे, सुपर एट चार बार, सुपर टेन चार बार किए थे, ओवरऑल पचासी पैंसठ प्रो कबड्डी का मैच खेले हैं जिसमें इन्होंने पाँच सौ दस पॉइंट अर्जित किए, एवरेज पॉइंट प्रत्येक मैच में तकरीबन आठ के आसपास। भरत हुड्डा को लेकर बात करें ना, लास्ट मैच में बिल्कुल आउट ऑफ फॉर्म थे, जबकि इनके पास पोटेंशियल बहुत ही ज्यादा है। अगर हम बात करें लास्ट मैच में भाई साहब का खाता नहीं खुला, लेकिन जबरदस्त जीएल के आपके पिक हो जाएंगे भरत हुड्डा अगर आप यूपी फेवरेट टीम बनाते हो तो। पीकेएल सीजन टेन में अठारह मुकाबला खेले थे, एक सौ नौ पॉइंट निकाले थे, सुपर एट दो दफा, सुपर टेन चार दफा, ओवरऑल चौसठ मैच में इनका कबड्डी में पाँच सौ बीस पॉइंट है, एवरेज पॉइंट हर एक मैच में है आठ दशमलव एक।
सुमित कुमार, इनका लास्ट मैच में दो टैकल पॉइंट था। फिर अगर हम बात करेंगे पीकेएल सीजन दस में बासठ मुकाबला छियासठ पॉइंट था, सुपर टैकल छह दफा, हाई फाइव छह दफा। उसके अलावा ओवरऑल इनका कबड्डी में नवासी मैच में दो सौ पैंसठ पॉइंट है और एवरेज टैकल पॉइंट हर एक मैच में है तीन। उनके बाद आपको दिख जाएंगे साहुल कुमार, लास्ट मैच में आंधी बन के गांधी बन गए थे यहाँ पे, और पीकेएल सीजन टेन में जो है इक्कीस मैच में उनचालीस पॉइंट मात्र, सुपर टैकल पांच दफा, हाई फाइव एक दफा। ओवरऑल कबड्डी में तिरसठ मैच में एक सौ इकतालीस पॉइंट इन्होंने अर्जित किए। एवरेज टैकल पॉइंट इनका देखिएगा तो यह कितना दो दशमलव तीन हर एक मैच में। अब आइए हम फटाफट यहाँ पे बात कर लेते हैं bengaluru bulls का। ये टीम लगातार फ्लॉप जा रही है। गुजरात जायंट्स के साथ लग रही थी कि ये टीम जीत जाएंगी, लेकिन वहां पे ये टीम फ्लॉप कर गई थी। रेड पॉइंट उन्नीस थे, super raid zero, tackle point नौ, ऑल आउट पॉइंट दो और एक्स्ट्रा पॉइंट दो। अगर हम बात करें इस मैच के प्रदर्शन को लेकर, प्रदीप नरवाल सात रेड टच दो बोनस टोटल नौ पॉइंट, अजिंक्य पवार पांच रेड टच दो बोनस टोटल सात पॉइंट, जय भगवान एक रेड टच दो बोनस टोटल तीन पॉइंट, नांदल साहब तीन टैकल पॉइंट, सुरेंद्र पाजी दो टैकल पॉइंट, प्रतीक दो टैकल पॉइंट, नितिन रावल दो टैकल पॉइंट, बाकी किसी ने कुछ खास किया नहीं था। अब अगर यहाँ पे बात कर लेंगे इनके प्लेयर का पोजीशन, किनके, bengaluru bulls का, तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे वही सारे प्लेयर, मुझे कोई मेजर चेंजेस यहाँ पे दिख नहीं रहे हैं। अगर यहाँ पे हम बात कर लें लेफ्ट कॉर्नर पे आपको दिख जाएंगे नितिन रावल, लेफ्ट इन पे जय भगवान प्लस ये राइट रेडर हैं, प्रतीक कुमार लेफ्ट कवर पे, सेंटर खेलेंगे अपना Pradeep Narwal, right cover Surendra Paji, right in पे अजिंक्य पवार प्लस ये लेफ्ट रेडर हैं और सौरभ नांदल राइट कॉर्नर पे। सामने वाले टीम के पास एक दिखेंगे भवानी राजपूत, दूसरे आपको दिख जाएंगे कौन, आपको यहाँ दिखेंगे सुरेंद्र गिल। दोनों के दोनों राइट रेडर हैं। कौन कौन, भवानी और सुरेंद्र गिल। वो जाएंगे पहले नितिन रावल के पास, इनके साथ जोड़ी बनाएंगे अपना सुरेंद्र पाजी। सुरेंद्र सिंह अगर अपने टच में हो ना तो किसी भी रेडर के लिए सिर दर्द ये खड़ा कर देंगे। बस दिक्कतें क्या है, कभी कभी ये ज़्यादा ही एग्रेसिव हो जाते हैं, इसका बेनिफिट सामने वाले टीम को मिल जाता है। अदरवाइज नितिन रावल और राइट कवर से सुरेंद्र पाजी और राइट कॉर्नर से जब आएंगे सौरभ नांदल, तो किसी भी रेडर के लिए पॉइंट लेना आसान नहीं होगा। उसके बाद आपको यहाँ पे अगर मान लो रेडर जाएंगे अंदर बोनस लेने के लिए तो जय भगवान के पास भी अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा। अगर हम बात करें सामने वाली टीम में एक आपको दिखेंगे लेफ्ट राइट रेडर, जिसका नाम है क्या, जिनका नाम है भरत हुड्डा। वो लेफ्ट के साइड से भी रेडिंग करेंगे और राइट के साइड से भी रेडिंग करेंगे। अगर वो लेफ्ट के साइड से जाएंगे तो उनका सामना होगा सौरभ नंदल राइट कॉर्नर से, इनको असिस्ट करेंगे प्रतीक कुमार लेफ्ट कवर से, और प्रतीक कुमार जबरदस्त डिफेंडर है। इनको टीम रखे हैं विशाल लाठर को रिप्लेस करके, मतलब विशाल लाठर को बाहर जाने दिए, प्रतीक को कहा कि भाई आप मेरे साथी बनो। वो विशाल राठौर जो जयपुर पिंक पैंथर्स के स्टार थे, लास्ट सीजन उनका वो चले गए थे इस टीम में, और इस टीम में आने के बाद उनका फॉर्म थोड़ा सा डिप हुआ और इस सीजन वो इस टीम में नहीं है। अब बात आती है यहाँ पे कि सामने वाले टीम के पास तीन मेन जो रेडर हैं उसमें सबसे अहम भूमिका यहाँ पे डिफेंस में कौन निभाएंगे, वो प्लेयर है नितिन रावल। और मेरा प्रेडिक्शन नंबर वन है इस मैच में प्रदीप नरवाल सुपर टेन करेगा। प्रेडिक्शन नंबर टू है इस मैच में bengaluru bulls विन करेगा। प्रेडिक्शन नंबर तीन, नितिन रावल इस मैच में लगाने जा रहा है हाई फाइव, मतलब पांच पॉइंट आपको टैकल से नितिन रावल देने वाले हैं। उसके बाद अगर हम बात कर लेंगे सब्स्टिट्यूट में अरुण दिख जाएंगे, उसके अलावा आपको दिख जाएंगे अक्षित धुल, लेफ्ट रेडर है, अच्छे रेडर है। सुशील लोग ये भी लेफ्ट रेडर हैं, अच्छे रेडर हैं। मतलब ये समझिए ना, अगर साहुल कुमार का दिन अच्छा हुआ तो, तो अच्छे टैकल लेंगे, अदरवाइज ये सब उनके ऊपर चढ़ेंगे। फिर सुब्रमण्यम और आपको दिख जाएंगे आदित्य पवार। अगर हम बात करेंगे bengaluru bulls के प्लेयर का प्रदर्शन लास्ट मैच में दिखेगा, अभी तक जो टोटल दो मुकाबला खेले हैं Pradeep Narwal, second last match का भूल ही जाइएगा तो अच्छा होगा। प्रदीप नरवाल ने टोटल निकाले हैं बारह पॉइंट। पीकेएल सीजन टेन में देखिएगा सत्रह मैच खेले थे, एक सौ बाईस पॉइंट निकाले थे, सुपर एट दो दफा, सुपर टेन छह दफा। ओवरऑल कबड्डी में जितनी तारीफ करें उतनी कम। एक सौ सत्तर मैच में सोलह सौ निन्यानवे पॉइंट, लास्ट मैच में पॉइंट ऐड करने के बाद इनका सत्रह सौ पॉइंट क्रॉस हो गया था। एवरेज पॉइंट पर मैच में तकरीबन दस के आसपास का है। प्रतीक कुमार को लेकर बात कर लेंगे, अभी तक दो मैच में सात टैकल पॉइंट निकाले हैं। पीकेएल सीजन दस में तेरह मैच में सत्ताईस पॉइंट निकाले थे, सुपर टैकल चार दफा, हाई फाइव एक दफा। अगर हम बात करें इनका ओवरऑल प्रदर्शन, तेरह मैच खेले हैं पीकेएल का, सत्ताईस पॉइंट निकाले हैं, एवरेज पॉइंट प्रत्येक मैच में दो के आसपास का है। सुरेंद्र पाजी अभी तक जो खेले हैं मुकाबले उसमें इन्होंने चार टैकल पॉइंट निकाले हैं। पीकेएल सीजन दस बाईस मैच में बासठ पॉइंट निकाले थे, ओवरऑल एक सौ उन्नीस मैच में दो सौ छिहत्तर पॉइंट निकाले हैं प्रो कबड्डी में। एवरेज पॉइंट पर मैच को लेकर बात करें तो दो दशमलव तीन एक। जय भगवान अभी तक दो मैच में छह पॉइंट निकाले हैं। पीकेएल सीजन दस में तेरह मैच में पचास पॉइंट निकाले थे, सुपर टेन एक दफा, सुपर एट दो दफा, और ओवरऑल बात करेंगे तो बत्तीस मैच में इन्होंने एक सौ बत्तीस पॉइंट निकाले हैं। एवरेज पॉइंट प्रत्येक मैच में इनका तीन दशमलव आठ एक है। उसके बाद मुझे लगता है जय भगवान I think पिछले सीजन गुजरात जायंट्स से खेल रहे थे। अजिंक्य पवार को लेकर अगर हम बात करें तो अभी तक दो मैच में मात्र आठ पॉइंट दिए, लेकिन यहाँ पे ये स्पेशल करने वाले हैं। अगर हम बात करेंगे पीकेएल सीजन दस में इक्कीस मैच में एक सौ तैंतीस पॉइंट निकाले थे, सुपर एट एक दफा, सुपर टेन तीन दफा, ओवरऑल बिरानवे मैच में चार सौ चौरासी पॉइंट और एवरेज पॉइंट प्रत्येक मैच में बात करेंगे तकरीबन पाँच के आसपास। लेकिन ये पॉकेट डायनामाइट है, अगर किसी दिन विस्फोट किया तो बारह पंद्रह पॉइंट लेके जाएगा। सौरभ नंदाल दो मैच में छह टैकल पॉइंट, पीकेएल सीजन दस में इक्कीस मैच में उनचास टैकल पॉइंट, सुपर टैकल तीन दफा, हाई फाइव यहाँ पे एक दफा, ओवरऑल बिरानवे मैच में दो सौ अड़तालीस पॉइंट। अगर हम बात कर लेंगे एवरेज पॉइंट प्रत्येक मैच में दो दशमलव छः नौ है इनका। नितिन रावल इनका देखिएगा पीकेएल सीजन इस सीजन ग्यारहवां है ना, उसमें पांच टैकल पॉइंट निकाले हैं दो मैच में, लास्ट सीजन नहीं खेले थे इंजरी की वजह से। और यहाँ पे देखिएगा अगर हम बात कर लेंगे ओवरऑल तो इक्यासी मैच खेले हैं प्रो कबड्डी का, दो सौ छत्तीस पॉइंट निकाले हैं। सबसे बड़ी बात एवरेज टैकल पॉइंट प्रत्येक मैच में इनका है दो दशमलव आठ एक। मतलब इस टीम में अगर कोई अगर देखिएगा कि टैकल सबसे ज़्यादा मेंटेन किया हुआ है जबरदस्त फॉर्म में, तो यहाँ पे सुरेंद्र पाजी दो इकतीस और सौरभ नंदल जो बड़े स्टार हैं दो उनहत्तर, नितिन रावल दो इक्यासी हर एक मैच में क्या है, मतलब इसी के जबरदस्त मटेरियल ये होंगे। हमारे वीडियो का सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन में से एक मैट पे अब हम बारीकी बारीक से से बात करेंगे कि कौन से रेडर कौन से डिफेंडर आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट होंगे। कल जो हमारे फैमिली से एक ग्रैंड लीग में मेगा जीएल में एक रैंक आई थी, वो भाई साहब ने मुझे ओपनली कहा कि डॉक्टर साहब जो आप मैट वाला सेक्शन बताते हो ना, उसी के वजह से मेरा जीएल में आज एक रैंक आया है। तो मैं आप लोगों को भी यही गुजारिश करूंगा कि आप लोग मैट वाले बातों को ध्यान से सुनिए, ध्यान से परखिए और जीएल में लगा दीजिए। इन केस अगर मान लीजिए कोई बात समझ में नहीं आती है, कमेंट कीजिए, मैं जल्द से जल्द आपको रिप्लाई देने का कोशिश करूंगा। अगर हम बात करें bengaluru bulls के रेडर किस डिफेंस अटैक के पास जाने वाले हैं, यहाँ पे सामने वाली जो टीम होंगी कौन सी बताओ यार, सामने वाली टीम यूपी योद्धा। यहाँ पे आपको दिख जाएंगे लेफ्ट कॉर्नर पे सुमित, आपको दिखेंगे राइट कवर खेलते हुए कौन, यहाँ पे आपको दिख जाएंगे खेलते हुए आशु सिंह। राइट कॉर्नर को लेके बात करेंगे, यहाँ पे आपको खेलते दिख जाएंगे इस टीम के साइड से, यहाँ कहाँ चले गए वो प्लेयर साहुल भैया, लास्ट मैच में आग लगा दिए थे साहुल। और अगर हम बात कर लेंगे लेफ्ट कवर, इस मैच में लेफ्ट कवर का योगदान होगा बेमिसाल। नाम अगर विवेक रहा तो ये टीम हार जाएंगी, नाम महेंद्र रहा तो मुकाबला धमाकेदार होगा। यहाँ पे महेंद्र या फिर विवेक में से कोई एक होगा। सामने वाली टीम के पास प्रदीप नरवाल, अजिंक्य पवार या फिर सब्स्टिट्यूट से आते हैं सुशील ओम या फिर आते हैं अक्षित धुल, चारों के चारों लेफ्ट रेडर। इधर से जाएंगे किसके पास, वो जाएंगे साहुल के पास जो कि होंगे राइट कॉर्नर पे। उसके बाद जाएंगे ये यहाँ पे विवेक के पास जो कि होंगे लेफ्ट कवर पे। उसके बाद अगर मान लो बोनस के लिए जाएंगे ना, तो यहाँ पे आपको दिख जाएंगे राइट इन पे खेलते हुए इस टीम से कौन, यहाँ से आपको दिख जाएगा राइट इन पे भरत हुड्डा, और लेफ्ट इन पे मान के चलो यहाँ पे आपको दिख जाएगा सुरेंद्र गिल। इन दोनों का पोजीशन फ्लक्चुएट भी करता है, भरत हुड्डा यहाँ भी खेल लेते हैं, सुरेंद्र गिल यहाँ भी खेल लेता है। तो जब ये बोनस लेने जाएंगे ना तो भरत हुड्डा के पास अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा टैकल करने का, वहां पे टैकल वो बैठा सकते हैं। अगर ज्यादा डीप जाएंगे तो सुमित भी लेफ्ट कॉर्नर से आके इन लोगों को टैकल राइट के साइड में कर सकते हैं। ठीक है, अब बात आती है इनके पास घुमा फिरा के एक ही रेडर है जय भगवान, जो कि मुझे लगता है दस परसेंट से ज़्यादा रेडिंग इस मैच में नहीं करेंगे, क्योंकि इनको पता है इनका राइट की डिफेंस काफ़ी स्ट्रॉन्ग है।
तो जय भगवान इधर से जाएंगे, सबसे पहले जाएंगे सुमित के पास जो कि होंगे, इनका इंतजार करेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, फिर राइट कॉर्नर पे आशु सिंह, और अगर बोनस लेने जाएंगे तो यहाँ पे सुरेंद्र गिल इनको टैकल कर सकते हैं। और अगर मान लो कि ज़्यादा डिप जाएंगे तो साहुल कुमार वही काम करेंगे जो लास्ट मैच में किए। रनिंग एंड टच करने अगर साहुल पे जाते हैं तो यहाँ ध्यान रखिएगा अपॉर्चुनिटी साहुल कुमार के पास थोड़ा सा क्रिएट होगा, क्योंकि राइट रेडर के सामने साहुल जबरदस्त खेल जाते हैं। ठीक है, तो ओवरऑल जो बातें रही वो ये, अगर साहुल कुमार का दिन देखिएगा तो मैच पे तो ज़बरदस्त है, अगर साहुल की जगह कोई इस मैच में रेड कॉर्नर होता वो सी वी सी के मटेरियल होता, बट साहुल का स्टैट्स लेफ्ट रेडर के सामने अच्छा नहीं है, इसलिए मैं बोलूंगा आप ट्राई करना चाहो कर सकते हो, बट सी वी सी मत देना। उसके बाद यहाँ पे अगर महेंद्र खेलता है ना वो आपके लिए जबरदस्त पिक हो जाएगा। तीसरी यहाँ पे सुमित सांगवान। अब प्रेडिक्शन नंबर चार को लेकर बात कर लेते हैं। इस मैच में आशु सिंह जबरदस्त फ्लॉप होगा। अब यहाँ पे हमने देख ली कि जो सामने वाली टीम है bengaluru bulls, उनके रेडर किस डिफेंस के पास जाने वाली है, यूपी योद्धा का। अब हम देख लेते हैं यूपी योद्धा योद्धा के रेडर किस डिफेंस के पास जाने वाली है, bengaluru bulls का। तो bengaluru bulls के डिफेंडर का पोजीशन देखें तो लेफ्ट कॉर्नर पे नितिन रावल, फिर अगर हम बात कर लेंगे यहाँ पे राइट कवर पे सुरेंद्र पाजी, सुरेंद्र सिंह। फिर हम बात कर लेंगे यहाँ पे पहले कॉर्नर याद होनी चाहिए, राइट कॉर्नर पे तो सौरभ नांदल, एश नांदल। फिर हम बात कर लेंगे यहाँ पे तो आपको लेफ्ट कॉर्नर पे दिख जाएंगे प्रतीक। जब बात आती है सेंटर की तो यहाँ पे हमारे प्रदीप भाई रहेंगे। और अगर हम बात कर लेंगे इनके लेफ्ट इन पे तो आपको दिख जाएंगे जय भगवान, और राइट इन पे आपको दिख जाएंगे अपना अजिंक्य पवार, जो कि डिफेंस में भी एक्टिव हो सकते हैं क्योंकि सामने वाली टीम के पास राइट रेडर अच्छा खासा है। ठीक है, अब बात आती है ये कि इनके पास मेन रेडर कौन होंगे, सुरेंद्र गिल, सेकंड भवानी राजपूत, और यहाँ पे अगर एज एन ये लोग सब्स्टिट्यूट लाते हैं गगन गौड़ा, वो भी आप लोग को दिखेंगे, और राइट रेडर। तो तीनों के लिए सेम काम होगा। और मैंने देखा कल के मैच में भी कि ये जो भरत हुड्डा है ना वो राइट के साइड से भी रेडिंग कर लेते हैं, तो वो भी आपको दिखेंगे इधर से रेडिंग दागते हुए, क्योंकि इनको पता है इनकी जो लेफ्ट के साइड की डिफेंस है वो काफ़ी स्ट्रांग है। तो सारे के सारे इधर से जाएंगे, ये जाएंगे पहले नितिन रावल के पास जो कि होंगे लेफ्ट कॉर्नर पे, उनको असिस्ट करेंगे राइट कवर से सुरेंद्र पाजी। डीप जाएंगे बोनस के लिए तो जय भगवान के पास अपॉर्चुनिटी क्रिएट होगा, और ज़्यादा डीप जा, डीप जाएंगे तो सौरभ नांदल भी राइट कॉर्नर से आकर टैकल कर सकते हैं। घुमा फिरा के इनके पास अगर मान लो कभी ऐसा होता है भरत हुड्डा लेफ्ट के साइड से रेडिंग करने के, तो वो जाएंगे किसके पास, वो जाएंगे यहाँ पे सौरभ नंदल के पास, फिर प्रतीक के पास जो कि होंगे राइट लेफ्ट कॉर्नर पे, और अगर डीप जाएंगे बोनस के लिए तो अजिंक्य पवार के पास अपॉर्चुनिटी बनेगा। तो प्रेडिक्शन नंबर पांचवें को लेकर बात कर ले तो इस मैच में प्रतीक बिल्कुल फ्लॉप जाने वाला है। ओवरऑल इधर से अगर हम बात कर ले डिफेंस में कौन कौन आपके लिए मस्ट पिक होंगे, कैप्टन वीसी तक के मटेरियल हो सकते हैं। उसमें पहला नाम होगा नितिन रावल, दूसरा होगा सुरेंद्र पाजी, तीसरा होगा सौरभ नांदल। अब बात आती है कि इस मैच को हम लोगों को खेलना कहाँ पे है, तो हम लोग खेलेंगे एक्सएल इलेवन के ऊपर, जहाँ पे चल रहे हैं जबरदस्त इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड। अगर आप रैंक वन पे आते हो इन्वेस्टमेंट लीडर बोर्ड में थाईलैंड जाओगे, रैंक दो पे गोवा जाओगे, और यहाँ पे एक पे एक फ्री है, मतलब अपने साथ किसी को भी लेके जा सकते हो। सेम चीज़ यहाँ पे भी है, एक पे एक फ्री है, आप अपने साथ किसी को भी लेके जा सकते हो। रैंक तीन पे आईफोन सिक्सटीन है, रैंक चार पे आईफोन पंद्रह है, रैंक पाँच पे आईफोन चौदह है, इसी इसी तरीके से रैंक छः पे आईपैड टेन जेन है, रैंक सात पे आईपैड नाइन जेन है, और ऐसे ही दस तक यहाँ पे दिखेगा मोबाइल। और उसके बाद ग्यारह से पंद्रह बोट पार्टी बॉक्स है, सोलह से बीस सोनी हेडफोन है, इक्कीस से तीस घड़ी है, इकतीस से चालीस एक्सएल इलेवन पे आपको एक हज़ार रुपीज़ का बिल्कुल रियल कैश मिलेगा, और यहाँ पे इकतालीस से पचास में आपको पाँच सौ रुपीज़ रियल कैश मिलेंगे। वही नहीं, ये तो बस ये लीडर बोर्ड दस लाख की है, ये मेरे लिए ज़्यादा प्रायोरिटी नहीं है। मेरे लिए प्रायोरिटी है ये चीज़। अभी तक जितने भी फैंटेसी ऐप हैं उसमें सबसे लोएस्ट प्लेटफॉर्म फीस जो है वो एक्सएल इलेवन का ही कबड्डी का है। दूसरे ऐप आपसे आराम से लेंगी दस से लेकर पंद्रह परसेंट तक कमीशन, ये लेती है मात्र पाँच परसेंट। जस्ट लाइक एग्जाम्पल देखिएगा, अदर ऐप जिस कंटेस्ट के लिए लेती है संतावन सौ पचास रुपीज हेड टू हेड का, ये लेती है आपसे महज बावन सौ पचासी रुपीज। अदर ऐप आपसे लेती है अट्ठाईस सौ पचहत्तर रुपीज, ये लेती है छब्बीस सौ चालीस। अदर ऐप लेती है आपसे सत्रह सौ उनचास, ये लेती है पंद्रह सौ नब्बे। यही नहीं, इनका जाकर देखोगे आप मिनी जीएल, वहां भी दूसरे ऐप की तुलना में जबरदस्त कम कमीशन देखने को मिलेगा। थ्री मेंबर हो, फोर मेंबर हो, उस समय भी आपको जो कंटेस्ट दूसरे एप्लीकेशन पे अट्ठाईस सौ पे दिखेंगे, यहाँ पे छब्बीस सौ में दिखे जाएंगे। उसके बाद इंस्टेंट विड्रॉल है, GST टीडीएस दोनों फ्री है, और twenty four into seven customer service है। मैं यहाँ पे इनके ऑफिस में जा भी चुका हूँ। ओवरऑल ज़बरदस्त एप्लीकेशन है। तो भाई अब देरी क्या करना, यही नहीं दो चीज़ और इनकी खासियत है। एक तो आपको hundred percent bonus usable contest भी देंगे, और पहली डिपॉजिट आप जो भी अमाउंट करो, चाहे वो दस हज़ार करो, चाहे वो बीस हज़ार करो, चाहे वो पचास हज़ार करो, आपको हंड्रेड परसेंट बोनस यहाँ पे मिलेगा। और दूसरे ऐप की तरफ बोनस वैलेट में सिर्फ पड़े नहीं रहेंगे, आप उसका ज़बरदस्त यूज भी कर सकते हो। पाँच से लेकर दस परसेंट स्मॉल लीग में और दस से लेकर पच्चीस परसेंट मिनी जीएल और जीएल में। अब बात आती है कि एक्सएल इलेवन आप डाउनलोड कैसे करोगे, तो आप इसी वीडियो के जाओगे कमेंट सेक्शन में या फिर डिस्क्रिप्शन में। कमेंट सेक्शन में जाओगे, सबसे टॉप कमेंट में आपको दिखेगा एक्सएल इलेवन ऐप का लिंक, उसके थ्रू डाउनलोड कीजिए, या फिर डिस्क्रिप्शन में आपको दिख जाएगा एक्सएल इलेवन ऐप का लिंक, उसके ऊपर क्लिक करके एक्सएल इलेवन डाउनलोड कीजिए और आज से ही अपनी सफर को एक्सएल इलेवन पे शुरुआत कीजिए। अब आइए हम बात करते हैं अपनी फैंटेसी टीम को लेकर। ध्यान रखिएगा, मैंने अभी यूपी योद्धा को फेवरेट नहीं माना है, bengaluru bulls को कंप्लीटली फेवरेट माना है।
अगर महेंद्र खेल जाते हैं ना तो समीकरण थोड़ा सा मेरा बदलेगा और वो मैं आपको लाइव में बता दूंगा, क्योंकि मैं लाइव इसीलिए आता हूं कि कोई लेट बदलाव हो तो मैं उसको लेके आपको बता पाऊँ। तो आप लोग मिस क्या करते हो पता हो, एक तो आप इस वीडियो को भगा के देखोगे बहुत सारे भाई, आपकी ये गलती भी होंगी। दूसरी जो आप मिस करते हो, आप लाइव नहीं आते हो। लाइव आओगे ना, कुछ ऐसी बातें मैं लाइव में बोलता हूँ जो आपको सीधा मिनी जी एल, एस एल और जी एल तीनों जगह पे अच्छे रैंक दिलवा देंगे। अब देखिए फिलहाल मैंने अपनी टीम में लिए हैं किसको, सुरेंद्र पाजी को लिए हैं। क्यों लिए हैं? क्योंकि सामने वाली टीम के पास आपको दिखेंगे दो तीन चार, जितने भी आएंगे ऑलमोस्ट सारे, चाहे वो गिल हो, चाहे वो Gagan Gowda as an substitute आए, या फिर आपको दिख जाएंगे वहाँ पे भरत हुड्डा भी राइट की साइड से डाल लेते हैं, या फिर आपको दिख जाएंगे भवानी राजपूत, सारे के सारे राइट रेडर हैं, तो राइट कवर इस मैच में गांधी की तरह खेलेंगे। उसके अलावा जो है सुमित को मैंने लिया है क्योंकि इनका जो स्ट्राइक रेट है वो राइट और लेफ्ट रेडर दोनों के पास अच्छा है, और जबकि मैंने जय भगवान को ड्रॉप किए हैं तो इस वजह से मैंने सुमित को लिया है, क्योंकि जय भगवान को टैकल कौन करेगा, सुमित। फिर मैंने लिया सौरभ नांदल को, ये तो मस्ट पिक वाले प्लेयर होंगे, ये राइट और लेफ्ट दोनों रेडर के सामने जबरदस्त खेलते हैं। नितिन रावल को मैंने लिए है। उसके अलावा मैंने यहाँ पे एस गिल को लिया है, रेडिंग से अजिंक्य पवार को लिए है और प्रदीप नरवाल को मैंने अपने टीम में जगह दिया है। आप चाहो तो एस गिल की जगह पे साहुल को ले सकते हो, बट मैं जाऊंगा एस गिल के साथ क्योंकि मैं इनके पोटेंशियल को फिर से बैक कर रहा हूँ। अब मैंने कैप्टन यहाँ पे प्रदीप नरवाल को दिया है जो कि कंफर्म हमारे कैप्टन होंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। हाँ, अगर महेंद्र खेलते हैं तो थोड़ा सा समीकरण मैं बदलूंगा अपना। उसके बाद वी सी मैंने दिए हैं अपनी टीम का फिलहाल अजिंक्य पवार को, लेकिन नब्बे परसेंट चांसेस है कि अगर महेंद्र नहीं खेलते हैं तो मैं अपनी टीम का वी सी दूंगा नितिन रावल को, ठीक है। बाकी आप चाहो जी एल में क्या करना, कैप्टन सेम रखना, वी सी सभी के बीच में रोटेट रोटेट करना, स्पेशली रोटेट करना यहाँ पे सुरेंद्र पाजी को, क्योंकि ये इस मैच में मुझे लग रहा है कि कम से कम सौ पॉइंट निकाल के देंगे। तो तीन प्रेडिक्शन और सुन लीजिए। प्रेडिक्शन नंबर छः को लेकर बात करेंगे, सुरेंद्र पाजी इस मैच में धमाकेदार खेलने वाले हैं। प्रेडिक्शन नंबर सात को लेकर बात कर लेंगे, अजिंक्य पवार आठ से ज़्यादा पॉइंट इस मैच में देने वाला है। प्रेडिक्शन नंबर आठ और सबसे लास्ट प्रेडिक्शन को लेकर बात कर लें, P R family small league इस मैच में वन साइडेड विन करने वाली है। बाकी मैं उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय। एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए और समझदारी से मिनी जी एल जी एल जरूर ट्राई कीजिए। धन्यवाद।